नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardening art. दिसंबर महीने की 23 तारीख है और इस समय मेरी छत पर क्या-क्या लग रहा है वही मैं आज आपको दिखा देती हूँ। छत पर एंटर करते ही सबसे पहले ये अडेनियम दिखते हैं। ये मेरे बहुत पुराने हैं और आप सब जब मेरे पुराने व्यूअर हैं वो जानते हैं। तो ये इस समय भी खिल रहे हैं कड़ाके की ठंड में। बस ऐसे ही अनुभव से हम बागवानी का ज्ञान सीखते हैं। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पर हमने ये देखा है कि विंटर में ये डॉर्मेंसी में चले जाते हैं और ये फ्लावरिंग सीजन इनका नहीं होता। अब मैं नहीं कह सकती कि ये इस विंटर से मतलब कितने टेम्परेचर से है। हमारे यहाँ तो अभी दिसंबर में बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है, लेकिन ये खिल रहे हैं। और ये <laughs> गेंदा और कुछ हरी भाजियाँ, सोहा की भाजी, चुकंदर, प्याज, मेथी, चौलाई की भाजी, पालक के कुछ पत्ते, जो भी इस समय विंटर में भाजियाँ अच्छी होती हैं। हम नाहक परेशान होते हैं, क्या करते हैं कि हम जब जब सर्दियाँ नहीं होती तब से ही इन भाजियों को बोने लगते हैं और फिर ये बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं देती। अब इस समय आप भाजियाँ अभी भी बो देंगे तो हो जाएंगी, और अगर पंद्रह दिन पहले बो दी हैं तब तो इसी हालत में होंगी। और ये कोने में कुछ ऑर्नामेंटल प्लांट्स, कोलियस हैं, फर्न है, एग्लोनिमा है, पीस लिली है, और ये एक मेरा शमी प्लांट है जिसकी मैंने हम ऑफ सीजन में प्रूनिंग कर दी है, बहुत डी शेप हो रहा था तो। और ये एडेनियम्स के नीचे जो ब्लू ड्रम है ना, उनमें तो देखिए गोभी लगे हैं, उनमें हेड बनना शुरू हो गए हैं अब। हालांकि इस साल मैंने कुछ व्यस्तताओं के चलते शादी वादी थी तो बहुत केयर कर नहीं पाई है, तो हेड साइज मुझे मुझे नहीं लगता कि बहुत बड़े आएंगे, पर ठीक है जितने भी मिल जाएंगे। मैं तो ऐसे ही सहज सरल गार्डनिंग करती हूँ। मेरे लिए गार्डनिंग एक लाइफस्टाइल है, ये बात मैं हमेशा बोलती हूँ। जब जो जितना हो जाता है उतना अच्छा है, नहीं हो गया तो कोई बात नहीं, मैं गार्डनिंग छोड़ती नहीं हूँ। तो फूल गोभी, पत्ता गोभी और ब्रोकली मैंने तीनों एक साथ लगाए थे। तो फूल गोभी में हेड बनने लग गए हैं, पत्ता गोभी पत्ता गोभी में अभी शुरू नहीं हुआ, ब्रोकली में कुछ कुछ जगह बनने लग गए हैं। और इसका सीधा सीधा जो रिलेशन है वो धूप के डायरेक्शन से है। जिन टब्स पर सीधी डायरेक्ट सनलाइट आती है उनमें हेड बनने शुरू हो गए, जिन पर कम देर धूप रहती है उनमें अभी नहीं हुए हैं। और जुकीनी हम दो तीन तोड़ चुके हैं और अभी भी देखिए अच्छी <laughs> लग रही हैं। और ये मैंने पहली बार लगाई थी, तो अब मेरा अनुभव ये है कि हाँ जुकीनी लग जाती है। अक्टूबर में लगाई थी मैंने, तो अक्टूबर से नवंबर के बीच अगर आप, आप जुकीनी लगाएंगे, ये देखिए एक ब्रोकली में भी हेड बन रहा है और गोभी में तो बन रहे हैं, अच्छे बन रहे हैं।
जहाँ तक हेड बड़ा होने का सवाल है तो हम ये पॉट के साइज़ पर निर्भर करता है। यदि हम बड़े से एक पॉट में एक पौधा लगा देंगे तो ज़रूर बहुत बहुत बड़ा हेड बनेगा, और नहीं तो फिर ऐसे छोटे-छोटे ही बनते हैं। और बैंगन भी लग रहे हैं देखिए। और इस पर एक ख़ास बात देखिए, ये आपको शहद की मक्खियाँ उड़ती हुई दिख रही हैं, ये बहुत ज़रूरी है। आप लोग के कई बार सवाल आते हैं ना कि फूल लग रहा है और फल नहीं बन रहा। ये पौधे मैंने उठाकर जगह चेंज की है, पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था। तो वो इसीलिए कि एक तो चारों तरफ से खुले हो गए, मक्खियों को भी आने के लिए प्रॉपर जगह मिलती है, और ये सुबह का समय है, मक्खियाँ सुबह सुबह ही आती हैं। जो भी पॉलिनेटर्स होते हैं वो अर्ली मॉर्निंग या इवनिंग, मतलब कुनकुनी सुबह की सनलाइट में या सन सेट होने वाली लाइट में, तो ये बहुत ज़रूरी है ये पॉलिनेटर्स, सिर्फ बैगन के लिए ही नहीं। अब ये बैगन में घूम रहे हैं तो टमाटर में भी घूम रहे होंगे, और हमें अब हैंड पॉलिनेशन नहीं कराना पड़ेगा, नेचुरली सब में हो जाएगा। अब मेरी छत पे क्या है, बहुत सारे पौधे हैं, देखिए कितने सारे पॉलिनेटर हैं, तो नेचुरली सब कुछ हो जाता है। यदि आपके यहाँ नहीं होता तो फिर आप, मैंने बैगन टमाटर में कभी हैंड पॉलिनेशन नहीं कराया, जुकीनी में कराया मैंने, लौकी कद्दू में कराया, लेकिन इसमें बैगन टमाटर में कभी नहीं कराया, मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ी, बस ऐसे ही हो जाता है। और ये एक और जुकीनी तैयार है, तो इसे तो मैं आज हार्वेस्ट कर ले रही हूँ, क्योंकि अब इसको नहीं करूँगी तो हार्ड हो जाएगी। अगर मुझसे कोई पूछ जुकीनी के बारे में पूछे, चूँकि मैंने पहली बार लगाई है, तो मैं ये कहूँगी कि ये लौकी की तरह ही होती है बिल्कुल। और हाँ, आज मैं इसकी सब्जी भी बनाने वाली हूँ, और उसकी रेसिपी अगर आपको देखना है तो मेरा जो दूसरा चैनल है ना, my creative footsteps, my creative footsteps, मैं लिंक भी अक्सर वीडियो में दे देती हूँ, आप उसमें देखेंगे तो इसकी सब्जी की रेसिपी भी मिल जाएगी। और टमाटर में भी देखिए यही हो रहा है, तीन चार जगह टमाटर लगे हैं, जिन पर डायरेक्ट सनलाइट हो रही है उनमें फ्रूटिंग शुरू हो गई, और जिन पर सनलाइट कम है उनमें अभी फूल ही हो रहा है, उनमें अभी फ्रूटिंग नहीं शुरू हुई। जहाँ तक टमाटर के, ये देखिए इस वाले टब में डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती, आती है पर उस टब से कम आती है, तो फलेंगे इसमें भी, पर मुझे लग रहा है ये थोड़ा सा पीछे चला जाएगा, लेट हो जाएगा। तो तीन टब में टमाटर लगे हैं। बाकी जो ये दूसरे टब में जहाँ डायरेक्ट सनलाइट आती है, यहाँ भी अच्छी फ्रूटिंग है। अच्छी फ्रूटिंग के लिए बड़ा पॉट, डायरेक्ट सनलाइट, उर्वरक मिट्टी, हेल्दी मिट्टी, ये हर पौधे पर लागू होता है।
अगर सही सनलाइट नहीं है, पॉट साइज़ छोटा है, मिट्टी की हेल्थ अच्छी नहीं है, तभी जाके हमें परेशानियाँ होती हैं। कहीं ना कहीं हमसे गलती होती है। और जब हम बागवानी करते हैं ना तो करते करते खुद ब खुद सीख जाते हैं, अगर गौर से ध्यान देंगे तो। अब ये तीन डब टब तीन जगह रखे हैं तो उनकी फ्रूटिंग में, फ्लावरिंग में अंतर है, तीनों की में अंतर है। तो ये तो हमें अपने अनुभव से समझ में आ गया कि अच्छी सनलाइट तो चाहिए, पॉट साइज भी चाहिए। गोभी जब मैंने पहली साल लगाया था, गोभी का मेरा कई साल का अनुभव है, तो मेरा यही अनुभव है कि जब मैं, मेरी पहले क्यारियाँ हुआ करती थी जो मैंने डिसमेंटल कर दी किसी वजह से। असल में हमारी ये बिल्डिंग संयुक्त की है, दो लोगों की है। मैंने अपने पोर्शन की छत पे क्यारियाँ बना रखी थी और उनकी पोर्शन पर नहीं थी, तो छत के एक तरफ वेट ज़्यादा आ रहा था, ऐसा मुझे स्ट्रक्चरल इंजीनियर ने बताया। तो ये बिल्डिंग के लिए ठीक नहीं था, अगर क्यारियाँ बनाते हैं तो फिर पूरी छत पर इक्वल बनाएं। तो मैंने क्यारियाँ डिसमेंटल करके पूरी छत पर इक्वल ड्रम रख दिए हैं सुरक्षात्मक दृष्टि से। तो यही यही मैं आपको बताना चाह रही थी कि अगर गोभी की फसल लगाना, जब क्यारियाँ थी तो गोभी की साइज़ बहुत बड़ी होती थी क्योंकि क्यारियों में असीमित मिट्टी हुआ करती थी। ये एक संतरे का पौधा लगा रखा है, अभी इसमें ब्लूमिंग हुई नहीं है, ना कोई फल आया ना कोई फूल, और अब देखते हैं कब तक फलता है। बस मैं तो ऐसे ही प्रैक्टिकल करती रहती हूँ। और ये धनिया जो है ना, मैंने बस ऐसे ही छिड़क दिया था और मेरे घर में रेनोवेशन हुआ था, तो ये जो है ना सिंक, उसके किचन के सिंक हैं जो निकले थे फालतू, नए लग गए वहाँ, तो फिर ये <laughs> देखिए कितनी अच्छी धनिया हुई है। बस रखा क्या ध्यान है, मिट्टी बहुत अच्छी है और ठंडक में बोया, जब थोड़ी अक्टूबर नवंबर में बोए हैं शायद, अक्टूबर में भी नहीं। तो धनिया तो मेरी और भी अक्टूबर में भी एक टब में बोई थी, वो भी अच्छी हो रही है, और ये नवंबर में भी बोई है और इस छत के कोने में पड़ी है जो अक्सर मैं कैमरे में मेरे आती नहीं है। दरअसल इसके आसपास बहुत कबाड़ कूड़ा है तो मैं फिल्माती नहीं हूँ, वो ख़राब दिखता है। ये पुराना वाला धनिया है तो काफ़ी बड़ा हो गया है, देखिए तोड़ने लायक है अब तो। और इसमें ये टमाटर, मेरे जो छोटे वाले टमाटर बगावत करके निकल आते हैं और हर बार यही होता है कि धनिया अब ख़त्म होगा तो उनकी जगह टमाटर रहेंगे। छत पे जब बागवानी करते तो कबाड़ तो हो ही जाता है, कहाँ तक साफ़ करो, कोने में कहीं ना कहीं देखिए किचन कंपोस्टिंग भी होती है, लकड़ियाँ होती हैं टेका लगाने के लिए। और ये वो बोई वाली अरबी लगी है जिसे ब्रह्म राक्षस कहते हैं, और ये सेम ये हमने बाद में अभी एक डाल दी थी, पुरानी सेम मेरी ख़राब हो गई तो मैंने उखाड़ दी थी। ये हाइब्रिड की सेम है, देखती हूँ इसका क्या रिज़ल्ट होता है। जब जहाँ जो मिल जाता है मैं लगा देती हूँ। और मूलियाँ तो गज़ब, हमारा पार्लर भी है, मैंने आपको हमेशा ही बताया, तो ये पार्लर का जो सिर धुलाने का था तो ये हटा दिया और देखिए मूलियाँ कितनी हेल्दी हुई हैं इसमें। वॉश यूनिट का ये था टब, हेयर वॉश कराने के लिए जो होता है ना पार्लर में, वो हर पुरानी यूज़ रफ चीज़ को आप यूज़ करें ना। बैगन में भी देखिए पॉलिनेशन शुरू हो गया है और अभी तो मैंने आपको पॉलिनेटर्स भी दिखाए थे, तो मुझे लगता है अगली फसल और अच्छी आएगी। अभी एक पौधे में एक एक फल लग रहा है और ये मैं पौधे नर्सरी से लाई थी, तो मुझे अब नहीं पता एक्चुअली कि ये कितने बड़े साइज़ के बैंगन होंगे, क्या इनका वो रहेगा आकार, क्या कैसे बैंगन होंगे, बताऊंगी मैं आपको फिर। और फिर एक बार ये हरी भरी जो भाजियों वाला पोर्शन है वो तो छत पर बैठ के ना आँखों को इतनी हरियाली देता है, आप खाएं ना खाएं। और जो है ना चुकंदर और ये सब एक एक टब में मैंने ज़रा ज़रा सी बो दी हैं। दरअसल एक छत पर आप कितनी सब्जियां लगाएंगे, उस हिसाब से तो काफ़ी सब्जियां लगी हैं, क्योंकि खेत तो है नहीं है। हाँ, पर मैंने तो फिर भी छोटा मोटा खेत जैसे ही बना दिया है। जहाँ जो उगा उगाता है मैं उसे भी पनपने देती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करती। ऐसे मैं बहुत आर्टिस्टिक ढंग से सजाने की कोशिश नहीं करती, जो पौधा जहाँ निकल आता है मैं उसे होने देती हूँ और वो कुछ ना कुछ देकर जाता है। दो पौधे गांठ गोभी के भी हैं, तीन हैं, दो गमलों में लगे, एक में दो एक में एक। तो गांठ गोभी भी मैंने पहली बार लगाई है। थोड़ी थोड़ी सब्जी हो जाती है। और अदरक भी लगा देखिए, अदरक, हल्दी, बैगन, टमाटर, गांठ गोभी, फूल गोभी, पत्ता गोभी, ब्रोकली और हाँ मिर्च भी इन दिनों मेरी अच्छी नहीं हो रही, लेकिन मिर्च भी लगी है और हरी प्याज लगी है। तो काफ़ी सब्जी हो गई बस। <laughs> महानगर के हिसाब से तो इतनी सब्जी बहुत है। पालक तो भूल ही गई मैं, हाँ पालक तो हार्वेस्टिंग भी, जुकीनी भी लगी है। तो एक बार ये लुक देखिए, और कुछ नहीं तो छत पर बैठने का, हरियाली में बैठने का आनंद तो मिलता ही है। सब्जियां तो बोनस में, बिना किसी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन के सब्जियां लगाएं तो सुखी रहेंगे। मैं बस ऐसे ही लगाती हूँ। तो कैसा लगा ये आज का ओवरव्यू कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।